Welcome to Guide For Maths and uh, we are studying mathematics for class 10th and the topic chapter is pair of linear equation in two variable और हम पढ़ रहे हैं solution of pair of linear equation in two variable और इसमें हम अब फोर्थ मेथड देख रहे हैं जिसका नाम है cross multiplication method. इसके पहले हमने तीन मेथड और देखी है, graphical method, elimination method and substitution method. ये यहाँ पे लास्ट मेथड है इस चैप्टर की। तो let's understand it. I am assuming two equations. Uh, equation है a one x plus b one x, sorry x नहीं वाई आएगा, equal to minus c one, a two x plus b two y equals to minus c two. तो जो ये दो इक्वेशन मैंने लिखी ये अभी स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं है, तो पहले हम इनको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं और इससे आपको पता चल जाएगा कि लीनियर इक्वेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है। A one x plus b one y plus c one equals to zero, a two x plus b two y plus c two equals to zero. ये मैंने यहाँ पे इन इक्वेशन को, दोनों इक्वेशंस को स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट किया। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब क्या होता है कि जो भी वेरिएबल्स एंड कॉन्स्टेंट्स है वो सभी हमारे एल एच एस में होंगे। ये देखिए मैंने a one x, b one y, c one सभी एल एच एस में लेके आ गया हूँ और आर एच एस में ज़ीरो होगा। ये आपको समझ में आया। अब हम देखते हैं कि एक्स और वाई की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे। एक हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है, एक हमें वाई की वैल्यू निकालनी है। ओके, मैं यहाँ पे पहले जो ये कांस्टेंट है इनको लिख रहा हूँ। ये वेरिएबल्स लिखे मैंने x, y and one, a one, a two, b one, b two, c one, c two, और इसके बाद हमारे सब सी वन सी टू बाद सब खत्म हो गए, तो हम इसी को रिपीट करेंगे यहाँ पे a one, a two. Okay, x के न्यूमरेटर को कैसे निकालेंगे, उसके लिए आपको जो ये वाला पार्ट है इसको आपको छुपाना है, इसको मैंने छुपाया। अब क्या करना है, b one into c two, इन दोनों को करा, b one into c two, b one c two और फिर b two into c one और बीच में माइनस साइन लगाई। ये हमने एक्स का न्यूमरेटर निकाला। अब हम वाई का न्यूमरेटर निकालते हैं। वाई के लिए आपको ये वाला पूरा पार्ट छुपाना है, सी वन ए टू। अब हम ये वाला करेंगे तो c one a two minus c two a one. अब बात आती है डिनोमिनेटर पे, तो हम लोग पहले, अब इनका काम हो गया तो मैं ये क्रॉस यहाँ से इरेज कर रहा हूँ।
है ना। अब डिनोमिनेटर में दोनों का डिनोमिनेटर सेम होगा, this is the denominator, a one b two minus a two b one, a one b two minus a two b one. ये यहाँ पे हमने देखा कि x और y की वैल्यू कैसे लिख लेगी यूजिंग cross multiplication method, है ना। अब यहाँ पे बात आती है, यहाँ पे तीन कंडीशंस होती है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो पहले आप एक काम कीजिए, ये इतना नोट कीजिए, फिर मैं इरेज करके आपको बताता हूँ कि, अ, क्या होगा। ओके, तो हमने अभी देखा कि x और y की वैल्यू हम cross multiplication method से कैसे निकालेंगे, है ना। अब ये हमारी स्टैंडर्ड इक्वेशन थी जो मैंने लिखी है, और यहाँ पे मैंने तीन कंडीशंस लिखी है। अगर यहाँ पे पहली कंडीशन मैं रीड आउट करता हूँ, a one upon a two is not equal to b one upon b two. अगर ये अगर होता है, किसी एग्जाम्पल दिया हुआ है आपको, और a one by a two not equal to b one by b two होता है, तो उस इक्वेशन, इन दोनों इक्वेशन का एक सॉल्यूशन निकलेगा। मतलब अगर आप इन दोनों इक्वेशन को ग्राफ पे प्लॉट करेंगे तो वो, अ, एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे। ओके, जो मैंने ग्राफिकल मेथड समझाया है उसमें आप देखना, मैंने ग्राफ ड्रॉ करना सिखाया है कैसे ग्राफ ड्रॉ करेंगे। नाउ सेकेंड है, अगर तीनों का ratio a one upon a two, b one upon b two and c one upon c two equal हो जाते हैं तो इस इक्वेशन, इन इक्वेशंस के बहुत सारे सॉल्यूशन होंगे। ये, और या हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि ये दोनों इक्वेशंस सेम है और ग्राफ पे ये इक्वे-, जो लाइंस को हम प्लॉट करेंगे तो ये कोइंसिडेंटल लाइन होगी, मतलब एक के ऊपर एक ओवरलैप होगी, है ना। और थर्ड इक्वेशन है a one upon a two equals to b one upon b two not equal to c one by c two, तो उसका होगा नो सोल्यूशन। मतलब अगर जो इक्वेशन में ऐसा कुछ, अ, बन रहा है a one upon a two is equal to b one upon b two and that is not equal to c one upon c two, अगर ऐसी कोई सिचुएशन बनती है तो ये जो लाइंस ड्रॉ करेंगे वो ग्राफ पर पैरेलल लाइंस होगी, कहीं इंटरसेक्ट नहीं करेगी, डेट्स वाई उस इक्वेशन का सॉल्यूशन नो सॉल्यूशन होगा। तो इस तरह से अगर आपको पहले एग्जाम में डायरेक्ट पूछा है कि किस टाइप के सॉल्यूशन निकलेंगे तो आप इन कंडीशन का यूज़ करके डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं। ये इस टाइप के क्वेश्चन आपको, अ, ऑब्जेक्टिव में आ सकता है एग्जाम में, लाइक आपको एक, अ, टिक द करेक्ट दे दे, दो इक्वेशन दे दे और आपसे पूछ ले कि कैसा सॉल्यूशन होगा, यूनिक होगा, इनफाइनाइट होगा या नो सॉल्यूशन होगा, तो आप इस तरह से उसको कर सकते हैं। मैं एक बार और आपको रिवाइज करा देता हूँ कि हमने ये कैसे किया था। पहले मैंने ये स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट किया था इक्वेशन को, देन मैंने जितने भी कोएफिशिएंट थे a one b two, a one a two, b one b two, और ये हमारा कॉन्स्टेंट था सी वन सी टू, उसके बाद फिर मैंने इसको वापस से रिपीट किया, है ना। नाउ एक्स की वैल्यू निकालनी थी तो हमने एक्स वाले को छुपाया और वाई के लेफ्ट और राइट साइड में था उसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया, b one into c two minus b two into c one. Same फिर मैंने y के लिए y के y से पूरा इधर का छुपाया और c one a two a one c two ये मैंने किया यहाँ पे। देन आती है बात हमारे डिनोमिनेटर की, तो x के नीचे जो भी टर्म्स है उसका मैंने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया। आप देखिए यहाँ पे a one b two b one a two, ये मैंने यहाँ पे किया और यहाँ भी किया। तो इस तरह से हमने cross multiplication method सीखा। इसके ऊपर हम एग्जाम्पल्स डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।